तो देखिए इस वक्त हम लोग पूर्णिया के खादी मेला में हैं जो कि रंगभूमि मैदान में लगा है और अभी आपको हमने अलग अलग स्टॉल पे लेकर जाकर हमने आपको दिखाया कि मेले में अलग अलग स्टॉल आपको कपड़े का हो गया, खादी का हो गया, उसके अलावा अचार का, कई सारे स्टॉल्स हमने आपको दिखाया तरह तरह के सामान यहाँ पर उपलब्ध है। और इस वक्त जो अभी हम हैं स्टॉल के बाद हम लोग आए हैं कार्यालय में, जो कि खादी मेला का कार्यालय है, मेला के अंदर ही आए हुए हैं। और यहाँ से हम आपको बताएंगे क्या क्या सुविधाएं यहाँ पर अवेलेबल है। हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए मेला के प्रभारी हैं, इनसे मिलेंगे। सबसे पहले सर आपका मेरे चैनल पे स्वागत है।
आपका भी स्वागत है।
अ, क्या इस मेले के बारे में क्या कहेंगे सर, क्या कुछ व्यवस्था है यहाँ पर?
ये उद्योग मेला BIHAR राज्य खादी ग्राम उद्योग बोर्ड के तरफ से पंद्रह से पच्चीस तक के लिए लगाया गया है।
थोड़ा जोर से।
और यह मेला जो है सो खास करके जो दूर दराज गांव घर में जो देहात में जो लोग बनाते हैं वो अपने अपने उत्पादन के लिए भी खास करके माना जाता है।
अच्छा।
और यह जो है सो दूर दराज में जो बुनकर लोग हैं अपने तरह से हाथ से बना बना करके सामान बनाते हैं, उसी को यहाँ पर जो है सो हम लोग एक मेला के तहत उन लोग को भी माने क्या कहते हैं आमंत्रण कर करके बुलाते हैं ताकि वह मेला में आवे और उनकी जो बनाई हुई गांव घर से जो दूर देहात से जो आज माने सामान आता है उसको लोग खरीदें और जाने जो अभी भी गांव घर में अभी संस्था यानी जो लोग काम करते हैं वो जुड़े हुए हैं।
हम्म। अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ। अच्छा।
अभी भी वो ऐसा नहीं है कि लोग अभी भी वो काम नहीं कर रहे हैं, चाहे वह चाहे वह तेल बनाने का हो, अचार बनाने को, अभी भी यह जो आपको मैं मेला के अंदर में अभी वर्तमान में है।
अच्छा। हम्म हम्म हम्म, अच्छा।
और ख़ास करके यहाँ जो है सो खादी का जो मेला है यह अगले साल भी वित्तीय लगा था और उसमें जो लोगों को बहुत ख़रीदारी हुई थी, लोग बहुत ज़ोर शोर से लिए थे और उनका सुझाव था भी कि सर खादी मेला सब साल लगाया जाए, तो उसी को मैंने देखते हुए भी इस बार भी खादी मेला का आयोजन किया गया।
हम्म हम्म, अच्छा। अच्छा। हाँ हाँ। हम्म हम्म,
और पहले जितना स्टॉल था उसमें 120 था, अब की बार 140 स्टॉल लगा, चूँकि लोगों को जो यह था कि खादी जो पूर्णिया में है बहुत लोग इनके इच्छुक हैं और खादी के से प्रिय भी हैं और खादी को ज़्यादा लोग स्थान देते हैं।
अच्छा। अच्छा। हम्म हम्म, अच्छा। अच्छा।
और हमारे अभी जितने भी BIHAR में हैं उसमें मेरा जो है पूर्णिया हर हमेशा अव्वल नंबर वन रहा है ख़रीदारी में।
हम्म हम्म,
लोगों का जो सुझाव है, लोगों का कोई अगर मतलब इस तरह की ये होती है कि भाई हमारे ये सामान मिलना चाहिए, ये सामान तो वह करीब करीब यहाँ उपलब्ध है।
अच्छा। हम्म हम्म, अच्छा।
तो लोगों से हम यही आग्रह करेंगे मेला में आवे और यहाँ जितने भी सामान हैं जो खादी से संबंधित है उसमें जो है बीस से तीस परसेंट तक की छूट दी जा रही है, तो जिससे उन लोगों को भी थोड़ा नहीं हर चीज़ में जो खादी से जुड़ा हुआ, जो खादी जो खादी से माल बना हुआ है, कपड़े वगैरह में है।
हम्म हम्म, अच्छा। अच्छा। हर चीज में तब अच्छा खादी से जुड़ा हुआ है। हम्म हम्म
और कुछ चीज़ ऐसा है जो खाने पीने का जो सामान है उसमें तो जो उन लोगों का अपना कॉस्ट वही, तो उसमें तो कोई तरह का छूट नहीं है।
हम्म। अच्छा कब से मेला कब से लगा हुआ है?
मेला यह पंद्रह से लगा है, ये पच्चीस तक रहेगा।
कब तक रहेगा?
और हमारे जिला पदाधिकारी महोदय ही मैंने इसका उद्घाटन भी किए थे।
अच्छा। अच्छा।
और लोगों से ऐसे प्रचार प्रसार भी हम लोग का है जगह जगह पर हम लोग क्या कहते हैं बैनर भी लगाए हैं, लोगों को भी सुझाव दिया।
हम्म।
और लोग ऐसे भी देखे, हमने कई लोगों से पूछताछ भी किया तो उन लोगों को ये देखा कि सर अगले वाले जो है हम उन्हीं से माल लेंगे, चूँकि उनका माल बहुत अच्छा हमको लगा।
हम्म। अच्छा।
तो खास करके वह दुकान खोज करके सामान ले रहे हैं, ये नहीं कि कहीं नहीं, उनको ये लगा कि नहीं इनका जो माने बना हुआ जो माल है वो हमको बहुत अच्छा प्रिय लग रहा है, तो लोग खोज करके भी लोग ले रहे हैं।
हम्म। अच्छा, एक सवाल है सर कि वो सवाल ये है कि अक्सर हम देख रहे हैं मेले के अंदर जितने सारे स्टॉल लगे हुए हैं, तो खास करके अलग-अलग ज़िले से हैं, कोई भागलपुर, मधेपुरा कहीं, तो इसमें पूर्णिया का स्टॉल क्यों नहीं दिख रहा है?
हाँ ये हाँ। ये पूर्णिया का स्टॉल कुछ है, लेकिन पूर्णिया में खास करके ये है जी यहाँ पर जो है खादी से उतना जुड़ा हुआ कोई संस्था है नहीं वर्तमान में अभी नहीं चल।
अच्छा।
तो ये हमारे ज़्यादातर आप जान भी रहे जो भागलपुर हमारा कस्टडी वाला सिल्क सिटी है, तो वहाँ हर तरह का उत्पादन होता है, लोग आते हैं लेकर के, इसलिए पूर्णिया में ये खादी का संस्था के है ही नहीं, जिसके चलते यहाँ पर जो वो उसके माने उस ढंग का जो है उनका जो कोई संस्था रहता तो यहाँ ज़रूर उन लोगों को भी दिया जाता है, वो लोग भी अपना प्रोडक्ट यहाँ निकालते देते, लेकिन ऐसा है नहीं।
हम्म, सिल्क सिटी। हम्म। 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 तो आपसे हम एक राय जानना चाहेंगे कि अगर उत्पाद करना हो पूर्णिया में खादी का, अ, कपड़े बनाना हो, सिलना हो, जिस तरह से जो बनाया जा रहा है, तो क्या कुछ आपके तरफ से राय रहेगा, कैसे?
उसमें एक कमिटी माने एक बनाया जाता है और उसमें कमिटी बना करके उसका एक अप्रूवल लेना पड़ता है, जो BIHAR सरकार से रजिस्टर्ड होगा, फिर भारत सरकार से भी रजिस्टर होगा।
हम्म। अच्छा।
जो खादी का जो अगर उत्पादन करेंगे तो उसके लिए जो एक बना करके और उसके बाद एक संस्था कायम होगी, और संस्था बनाने के बाद ही उनको एक अपना लॉगिन मिल जाएगा जिससे वो उत्पादन कर पाएँगे।
हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
ऐसे स्वतंत्र रूप से नहीं, चूँकि इसमें बुनकर रहना चाहिए, इनमें जो सूत काटने वाली महिला रहना चाहिए या पुरुष जो भी काटते हों उनसे जुड़े हुए, तो वह जो है सो ज़्यादा ये जो है काम जो है सो अंसारी, जो मोहम्मडन में अंसारी होता है, और नीचे इधर वाला हिंदू में जो लोग माने क्या कहते हैं जिसको आप लोग ताती ततमा कहते हैं, तो ये लोग ज़्यादा रहते हैं।
हम्म। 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 अच्छा। हम्म। अच्छा।
लेकिन यहाँ पर जो है सो उस ढंग का अगर ये हो तो उसमें लोगों को दिया जाएगा और लोग लाभान्वित भी होंगे उसमें कोई।
हम्म। अच्छा। हाँ। अच्छा, और ये है कि जो मेला में देख रहे हैं कि अलग-अलग कई सारे हैं, मान लीजिए कि अगर जो हमारे दर्शक देख रहे हैं बाहर से, कि इन्हीं को अगर इंस्टॉल लगाना होगा, किसी भी प्रकार का लगाना होगा, तो क्या प्रोसीजर होगा, कैसे वो मेला में यहाँ फिर या फिर कहीं और डिस्ट्रिक्ट में लगता है तो कैसे लगा पाएंगे?
उसमें है क्या कि अगर गवर्नमेंट से सरकारी से जैसे मुख्यमंत्री उद्यमी योजना है, P M E G P है, फिर आपका ये बहुत सा भी चल रहा है, P M F M E सब चल रहा है, अगर उससे जुड़े हुए हैं तो मेरा जिला उद्योग केंद्र है, हम वहाँ भी जा कर के अप्लाई कर सकते हैं।
हम्म। हम्म। हाँ। हम्म। हम्म।
फिर BIHAR राज्य खादी ग्राम उद्योग बोर्ड है, इनका मुख्यालय पटना में है, वहाँ से भी हमको चूँकि जो मेला लगाते हैं उनके यहाँ अगर वो अपना नाम अपना जो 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 बनाते हैं।
अच्छा। हम्म। जैसे सर, हाँ, एक मिनट सर, हमको अगर अगर स्टॉल लगाना है तो हम सबसे पहले जो यहाँ पर ऑफिसर डीआरसी क्या बोलते हैं वहीं पे जाना पड़ेगा?
हम नहीं, जैसे यहाँ अगर स्थानीय पूर्णिया के हैं और मेरा जिला उद्योग केंद्र ऑफिस है, कार्यालय यहाँ भी है, तो उसमें भी आप जा कर के मिल सकते हैं और कर सकते हैं जो हमने ये उत्पादन हम बनाते हैं।
हाँ।
हम इस माने क्या कहते हैं क्या स्कीम्स के तहत हमने लोन लिया है, माने कर लिया, उसको हमको एक माने मार्केट लोग जाने जो हमको भी जो हम भी ये चीज़ बना रहे हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा। तो कोई चार्ज वगैरह भी है स्टॉल लगाने के लिए?
नहीं, ये फ्री कॉस्ट है।
फ्री है।
हाँ, फ्री कॉस्ट है, यहाँ पर कोई चार्ज का नहीं है।
अच्छा।
ये जितना भी स्टॉल है सब।
अंत में कुछ कहेंगे पूर्णिया वासियों को?
हम पूर्णिया वासियों को यही कहेंगे, जो उत्साह आपने अगले बार दिया और जिस तरह से खरीदारी की और लोगों ने उससे जितने भी लोग अगले बार जो लोग नहीं आए हुए थे वो लोग भी अपना प्रोडक्ट लेकर आए हैं कि आप आप आवें और यहाँ पर ख़रीदारी करें, लोगों को उत्साहित करें, ताकि आने वाले समय में फिर वो लोग भी उत्साहपूर्वक कहें नहीं पूर्णिया में जो है सो मेरा जो पहले वाला रिकॉर्ड था वो अभी भी तो मेरा कायम है।
हम्म। हम्म।
और हर हमेशा लोगों का ये रहेगा, जो हम जहाँ भी होगा जो लोग बनाएंगे एक अच्छे मतलब यहाँ से लेकर के जाएं, ताकि पूर्णिया का नाम हर हमेशा रहेगा।
क्या परिचय हुआ सर आपका?
मेरा नाम बैद्यनाथ सिंह हुआ, मैं यहाँ मेला प्रभारी भी हूँ और साथ साथ यहाँ जिला खादी ग्राम के पदाधिकारी भी हूँ। अब मेरा ये भी मतलब लोगों से है कि मेरा यहाँ मॉल भी बन रहा है भट्ठा बाज़ार में, बंगाली टोला में। आप देख रहे होंगे कि लोहा का एक बहुत बड़ा सा पिलर रहा होगा जो अपना बोर्ड का ही ज़मीन है, जो आने वाले समय में वहाँ मेरा जो खादी मॉल के नाम से जाना जाएगा।
अच्छा।
और एक छत के नीचे बहुत सा सामान आपको जो खादी से संबंधित लोगों का जो ग्रामोद्योगी जो लोग समाज बनाते हैं, जो जो हम मिल जाएगा।
अच्छा। हम्म। वो मिल जाएगा। चलिए धन्यवाद सर। ये हमारे साथ वैद्यनाथ जी थे जो कि मेला प्रभारी हैं और मेला के बारे में आप लोगों को संपूर्ण जानकारी दी गई। बाकी आप लोग इस मेला के बारे में क्या कुछ सोचते हैं कमेंट बॉक्स में एक बार आप लोग ज़रूर लिखिएगा।